नमस्ते भाइयों और बहनों, आज हम कर रहे हैं web series घर वापसी का review जो हम डिज्नी जमा हॉटस्टार में देख लिए हैं। और इसको कंफ्यूज मत करना, निर्मल पाठक की घर वापसी दूसरा web series है और घर वापसी जो है, केवल घर वापसी, वो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे है। सबसे पहली बात आपको बता दें कि भौतिकता के इस युग में, यानी कमर्शियलिज्म के इस युग में, जहां या तो कोई ना कुछ बेच रहा है, नहीं तो कोई ना कुछ खरीद रहा है, ऐसे में इंसानी रिश्ते जो हैं वो कहीं पीछे छूट जाते हैं और उसी बात को याद दिलाती है ये web series घर वापसी। कलाकारों की यदि बात करें तो एक से एक बढ़िया कलाकार ले लिए हैं। विशाल वशिष्ठ जो है वो अहम भूमिका में है और उनका साथ दे रहे हैं अपना अजितेश गुप्ता, आकांक्षा ठाकुर, अतुल श्रीवास्तव, विभा छिब्बर और साद बिलग्रामी और अनुष्का कौशिक। और ये सभी लोग जो हैं वो किरदार नहीं हैं, वो लोग आपके उस भूली बिसरी याद का हिस्सा हैं जिसे आप पीछे गांव में छोड़ आए थे शहर में काम नाम कमाने के लिए। तो इन सभी ने अपने अपने किरदारों से फुल जस्टिस किया है, बहुत अच्छा एक्टिंग किया है। तो कहानी जो है सिंपल है। शेखर यानी विशाल वशिष्ठ जो है उनकी नौकरी रहती है बेंगलोर में और उनको किसी वजह से नौकरी से निकाल देते हैं। तो अब वो अपने घर इंदौर वापस आते हैं, सोचते हैं घर बैठ के थोड़ा नौकरी वोकरी ढूंढेंगे। लेकिन जब वो घर आते हैं तो उनको रियलाइज होता है कि रिश्ते नाते, मम्मी पापा, भाई बहन, दोस्त यार सब पीछे छूट गए हैं। हाँ, काम की भागा दौड़ी में वो सब रिश्ते निभाना भूल गए थे। तो राजा, ये जो वर्क और लाइफ का बैलेंस का बात है ना, ये करते सब लोग हैं, लेकिन बैलेंस करना कैसे ये कोई नहीं बताता है। अब हमें ही देख लो, हम ये सोचते हैं कि अपना इन्फ्लुएंसिंग करियर पे ध्यान दें कि बबुआ को पढ़ा लिखा लें, और फिर सोचते हैं कि करियर पे ध्यान देंगे कि माता जी की तबीयत पे ध्यान दें, और अपना एक्टिंग के करियर में आगे बढ़ें कि जो है लेखन के काम को आगे बढ़ाएं। ये बहुत मुश्किल है, एकदम बैलेंस कर नहीं पाते हैं। चाहे कितना भी कोशिश कर लो बनी, कुछ ना कुछ पीछे छूट ही जाता है। ये बात हमको याद आ गई दीपिका पादुकोण की। कुल मिला के ये web series हमको तो भाई, इसमें आ, समाज का एक दर्पण है, छोटे भाई बहन के साथ एक मीठा सा रिश्ता है और छोटे घर का बड़ा लड़का होने की जो जिम्मेदारियां होती हैं वो बखूबी लेखक और निर्देशक रुचिर अरुण ने सबको दिखाई हैं। तो बेटा जुग जुग जियो, फुल मार्क्स टू यू। तो आप लोग भी स्वयं विवेक से देखो और हमको बताओ आपको कैसी लगी, ठीक है। और एक बात, इसको देखते हुए हमको इंदौर के छप्पन के पोए बहुत याद आए। नीनी करके भी ना पांच एक प्लेट खा जाया करते थे अपने जमाने में।